Hello everyone, welcome back to Parcham. यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए एक सीरीज स्टार्ट की है जहाँ पर हम गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। जब ब्रिटेन ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आई थी और जब तक हमारा देश आज़ाद नहीं हुआ उस समय तक कई सारे गवर्नर जनरल रहे हैं और उन्होंने क्या काम किया है, क्या रिफॉर्म किए हैं और कौन सी पॉलिसी देश के लिए बनाई है, वो सारी बातों से एग्जाम में क्वेश्चन फ्रेम होते हैं। इसलिए मैंने आप लोगों के लिए इस सीरीज़ को स्टार्ट किया है। अभी तक मैंने दो गवर्नर जनरल के बारे में आपको डिस्कस किया है। एक मैंने आपको रॉबर्ट क्लाइव के बारे में बताया था और दूसरे थे वॉरेन हेस्टिंग, जो कि बंगाल के पहले गवर्नर जनरल थे। आज तीसरे जो पर्सन है जिनके बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं वो है लॉर्ड कॉर्नवालिस। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने क्या क्या रिफॉर्म किए, कौन सी पॉलिसी लेकर आए हैं और कौन से बैटल जो हैं वो लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय लड़े गए, उन बैटल्स के बारे में हमें चर्चा करनी है। ठीक है, वीडियो के लास्ट में और वीडियो के बीच में आपको दो क्वेश्चंस यहाँ पे टोटल मिलने वाले हैं। उन दोनों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। इस पूरे टॉपिक को ख़त्म करने के बाद इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर भी हैं, तो वीडियो के लास्ट में आपको क्वेश्चन आंसर भी मिल जाएंगे, जिससे आपको पता चल सके कि इस पर्टिकुलर टॉपिक से क्वेश्चन कैसे फ्रेम होंगे। वीडियो पसंद आता है तो अपने फ्रेंड्स के साथ आप इसे शेयर कर सकते हैं। और मैं आप लोगों से अगेन कहूँगी कि कॉपी पेन लेकर बैठिए और हेडिंग डाल लीजिए लॉर्ड कॉर्नवालिस, और उसके बाद जो भी इनके रिफॉर्म मैं आपको बताते जाती हूँ, जो उनसे कानून इनने बनाए हैं, कौन सी बैटल इनके समय लड़ी गई है और कॉर्नवालिस COURT क्या है, वो सारी चीज़ों को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो बहुत अच्छे आप नोट्स बना सकते हैं। अगर नोट्स नहीं बना पा रहे हैं तो इस क्लास की PDF भी आपको मिल जाएगी हमारे वेबसाइट पर, तो वेबसाइट से आप लॉर्ड कॉर्नवालिस की PDF को भी वहां से परचेज कर सकते हैं। ठीक है, तो आइए हम बात करना शुरू करते हैं लॉर्ड कॉर्नवालिस के बारे में। लॉर्ड कॉर्नवालिस हमारे देश के दो बार गवर्नर जनरल रहे हैं। पहली बार ये हमारे देश के गवर्नर जनरल 1786 से 1793 के बीच में बने। देखिए, कभी भी एग्जाम में आपको इनका टेन्योर नहीं पूछा जाएगा, लेकिन अगर आप इनके टेन्योर को याद रखते हैं तो आप इस दौरान हुए जो भी काम है या जो भी रिफॉर्म है उनको आसानी से लिंक कर पाएंगे, आसानी से याद कर पाएंगे। जैसे कि जो 1793 का डेट है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और इसको आप बहुत सारे स्टार बना के नोट कर लीजिए कि 1793 में ही परमानेंट सेटलमेंट लेकर आए थे लॉर्ड कॉर्नवालिस। तो ये परमानेंट सेटलमेंट क्या होता है इसके बारे में अभी हम जानते हैं। तो क्वेश्चन डायरेक्टली फ्रेम होता है कि परमानेंट सेटलमेंट कौन लेकर आया था, तो लॉर्ड कॉर्नवालिस लेकर आए थे। तो पहली बार ये हमारे देश के गवर्नर जनरल 1786 से 1793 के बीच में बनते हैं और उसके बाद 1805 में ये हमारे देश में वापस आते हैं, इंडिया में आते हैं और वापस से गवर्नर जनरल बनते हैं। लॉर्ड कॉर्नवालिस एक ऐसे गवर्नर जनरल है जिनकी मृत्यु, जिनकी डेथ भारत में होती है। ठीक है, इनकी डेथ कहाँ होती है? भारत में होती है। कहाँ पर? गाजीपुर में। तो ये है पहले हमारे ऐसे देश के गवर्नर जनरल जो कि भारत में ही इनकी मृत्यु होती है।
अभी तक क्या चल रहा था कि जो कंपनी थी ना East India Company, East India Company के जो कोई कर्मचारी है कि क्लर्क की पोजीशन से उन्होंने शुरुआत की है, उसके बाद उनका प्रमोशन होता गया है और एक अच्छी पोजीशन पे पहुंचे हैं और कंपनी के ही एम्प्लॉय होने के बाद ये भारत के गवर्नर जनरल बन रहे हैं। अभी तक ये पद्धति चली आ रही थी, लेकिन लॉर्ड कॉर्नवालिस की बात अलग थी। ये किसी कंपनी के अधिकारी नहीं थे, कंपनी के एम्प्लॉय नहीं थे कि कंपनी में इन्होंने अपने करियर की शुरुआत की हो और उसके बाद प्रमोट होते हुए एक अच्छी पोजीशन पे पहुंचे और गवर्नर बने। नहीं, ऐसा नहीं था। लॉर्ड कॉर्नवालिस जो थे वो आर्मी से थे, ठीक है ना। ब्रिटिश की ईस्ट इंडिया कंपनी से इनका कोई एसोसिएशन नहीं था, ये ब्रिटेन की आर्मी से बिलोंग करते थे और फिर ये हमारे देश के गवर्नर जनरल बनते हैं। तो आपको याद रखना है, ये पहले ऐसे इंग्लिश गवर्नर जनरल हैं जो ब्रिटेन की ईस्ट इंडिया कंपनी से नहीं जबकि ब्रिटेन की पार्लियामेंट से चुनकर आए थे और ब्रिटेन की पार्लियामेंट ने इनको भारत का गवर्नर जनरल बनाया था और ये ब्रिटेन की आर्मी से बिलोंग करते थे। ये बात आपको याद रखनी है। अब हमको मेजरली जो डिस्कशन करना है कि लॉर्ड कॉर्नवालिस के टेन्योर में क्या क्या रिफॉर्म हुए या क्या क्या काम इन्होंने किए, वो हमें यहाँ पे देखने हैं। तो सबसे पहली बात तो थर्ड मैसूर वॉर टीपू सुल्तान के बीच में और लॉर्ड कॉर्नवालिस के बीच में या ब्रिटेन ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में थर्ड मैसूर वॉर होता है, जिसको हम एंग्लो मैसूर वॉर के नाम से भी जानते हैं। तो थर्ड मैसूर वॉर हुआ था इनके समय और ट्रिटी ऑफ श्रीरंगपट्टनम पे इन्होंने साइन किए थे। कौन सी ट्रिटी? ट्रिटी ऑफ श्रीरंगपट्टनम, वो हम अभी देखेंगे। फिर परमानेंट सेटलमेंट लेकर आए थे ये बंगाल में 1793 में, इसको आप लिखेंगे VVIP, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये। परमानेंट सेटलमेंट लेकर आए थे लॉर्ड कॉर्नवालिस। फिर इन्होंने कॉर्नवालिस कोड, बहुत सारे रिफॉर्म इन्होंने किए और इनके जो रिफॉर्म है उनको ही हम बेसिकली कॉर्नवालिस कोड कहते हैं। उन कॉर्नवालिस कोड को हम यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। जो लॉर्ड कॉर्नवालिस थे, जब ये भारत के गवर्नर जनरल बने, उनके पहले वॉरेन हेस्टिंग थे। वॉरेन हेस्टिंग भारत के गवर्नर जनरल थे, है राइट, बंगाल के गवर्नर जनरल थे। तो उन्होंने देखा था किस तरीके से जो काउंसिल है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है, बोर्ड ऑफ काउंसिल, जो COURT ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ काउंसिल है, वो किस तरीके से जो गवर्नर जनरल होते हैं उनको काम करने नहीं देती, उनके डिसीजन को ओवरटेक करने की कोशिश करती है। तो जब लॉर्ड कॉर्नवालिस को कहा गया कि आप भारत में जाके वहां के गवर्नर जनरल बन जाओ, तो उन्होंने कहा कि नहीं, हम भारत तभी जाएंगे जब आप हमारी कुछ कंडीशंस को मानेंगे। तो ब्रिटेन की पार्लियामेंट ने पूछा अच्छा बताओ कौन सी कंडीशन है, तो तब इन्होंने एक एक्ट लाया था जिसको हम एक्ट ऑफ 1786 कहते हैं। इन्होंने कहा कि हमको कुछ ऐसी पावर चाहिए, कुछ ऐसे मुद्दे पे पावर चाहिए कि जो कंपनी है या जो हमारे बोर्ड ऑफ काउंसिल है वो हमारे डिसीजन को ओवरटेक ना कर पाए, तो हमको इंडिपेंडेंट डिसीजन लेने का एक अधिकार दीजिए। तो ब्रिटेन की गवर्नमेंट ने कहा कि ठीक है, हम आपको अधिकार देते हैं। इसके अलावा पहले क्या होता था कि जो आर्मी हुआ करती थी उनके अलग कमांडर इन चीफ होते थे और गवर्नर जनरल अलग होते थे। लेकिन लॉर्ड कॉर्नवालिस को कई सारे युद्ध लड़ने का अनुभव था, लॉर्ड कॉर्नवालिस ऑलरेडी ब्रिटेन की आर्मी में काम कर चुके थे, तो इन्होंने कहा कि इंडिया जाके वहां की आर्मी के कमांडर इन चीफ भी मैं ही बनूंगा। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस जो है वो भारत आके कमांडर इन चीफ भी रहते हैं हमारी आर्मी के, और उन्हीं के अंडर में थर्ड मैसूर वॉर को लड़ा जाता है। तो ये बातें एक्ट ऑफ 1786 में कही गई थी और उसके बाद ही लॉर्ड कॉर्नवालिस भारत आते हैं, जब ब्रिटेन गवर्नमेंट उनकी इन कंडीशंस को मान लेती है और आके इन्होंने जो रिफॉर्म किए हैं या जो चेंजेस किए हैं हमारे देश के अंदर, उन्हें हम यहाँ पर देखने की कोशिश करते हैं। तो आइए हम बिल्कुल बेसिक से लॉर्ड कॉर्नवालिस के बारे में जानना शुरू करते हैं, इनकी बायोग्राफी को समझने की कोशिश करते हैं। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस जो है उनका जन्म जो है एक बहुत ही संपन्न, एक कुलीन परिवार में, एक एरिस्टोक्रेटिक फैमिली में इनका जन्म होता है। इन्होंने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से अपनी एजुकेशन ली और जैसे कि वहाँ पे सिस्टम चलता था कि फैमिली का एक बच्चा जो है वो आर्मी में जाके सेवा देता था, तो कॉर्नवालिस जो थे वो ब्रिटेन की आर्मी को इन्होंने ज्वाइन किया और ब्रिटेन की आर्मी में अपनी सेवाएं देना शुरू की। इनका नाम या इनका वर्चस्व कब बना, जब कब लोग इनको जानने लगे कि हाँ लॉर्ड कॉर्नवालिस नाम का कोई व्यक्ति है, तो वो कहानी शुरू होती है जब यहाँ पर अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस की शुरुआत होती है। अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस जो है वो 1776 से लेके 1783 तक चला था, जिसके बाद बेसिकली नॉर्थ अमेरिका की बात मैं यहाँ पे कर रही हूँ, जब इनको आज़ादी मिली थी। उस समय से पहले ब्रिटेन की कई सारी कॉलोनीज जो थी वो अमेरिका में थी। ठीक है, तो अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस शुरू होती है और 1781 में यॉर्क टाउन में यहाँ पर जो कॉर्नवालिस होते हैं उनकी सेना वहाँ पर सरेंडर कर देती है। हालांकि इन्होंने सरेंडर किया था, लेकिन उसके पहले उन्होंने कई सारी बैटल्स को जीता भी था, तो इनका वर्चस्व कहीं ज़्यादा था। तो इसलिए 1781 में जब इन्होंने सरेंडर किया था अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के समय, तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को लोग जानने लगे थे, इनकी पावर को समझने लगे थे, इनकी मिलिट्री किस तरीके से काम करती है, किस तरीके से पॉलिसी बनाते हैं, ब्रिटेन की पार्लियामेंट बहुत अच्छे तरीके से जानती थी। और ब्रिटेन की पार्लियामेंट वॉरेन हेस्टिंग से बड़े परेशान थी। वो देखती थी कि कभी एंग्लो मैसूर वॉर हो रहा है, कभी एंग्लो मराठा वॉर हो रहा है, कुछ ना कुछ तो गड़बड़ी होती ही जा रही है। तो वो चाहते थे कि कोई ऐसा व्यक्ति जिसको मिलिट्री का एक्सपीरियंस हो, जिसने कई सारे युद्धों को जीता हो, एक ऐसे व्यक्ति को हम भारत का governor बनाएं। इसलिए लॉर्ड कॉर्नवालिस को ब्रिटेन ने चुना था और भारत पे भेजा था। ठीक है, ब्रिटेन जो लॉर्ड कॉर्नवालिस हैं उन्होंने सिविल और मिलिट्री गवर्नर ऑफ आयरलैंड के रूप में भी काम किया है। इन्होंने भारत में आके परमानेंट सेटलमेंट को भी लाया था। हम उस परमानेंट सेटलमेंट को डिटेल में समझेंगे क्योंकि वहां से क्वेश्चन मेंस में भी पूछे जाते हैं और प्रीलिम्स में भी पूछे जाते हैं।
1786 में इनको नाइट का जो टाइटल होता है ना, लॉर्ड कॉर्नवालिस को दिया गया था और commander in chief and governor general of India Lord Cornwallis को 1786 में बनाया और ये 1793 तक भारत में रहे हैं। ठीक है, अब देखिएगा जब लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय वॉरेन हेस्टिंग थे, उसके पहले कौन थे? वॉरेन हेस्टिंग थे। और हम सभी जानते हैं कि ब्रिटेन की जो इनकम का सोर्स था वो क्या था? रिवेन्यू। कहाँ से आता था? जो टैक्स वसूलते थे, जो लैंड रिवेन्यू था, जो फार्मर से टैक्स वसूला जाता था, वही बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स जो थी वो ब्रिटेन की जनता के लिए थी, या ब्रिटेन की जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी ना, उसके लिए इनकम का साधन क्या था? लैंड रिवेन्यू था। वॉरेन हेस्टिंग के समय पे क्या हुआ था, वो एनुअल प्लान भी लाए थे और 5 ईयर सेटलमेंट को भी लेकर आए थे, ठीक है ना। लेकिन लगातार कंडीशन बहुत ख़राब होते जा रही थी, किसानों की हालत ख़राब होते जा रही थी, ज़मीन की हालत जो थी, अब ज़मीन ऐसी तो है नहीं कि आप उसमें जोताई करते जाओ, आप उसमें खेती करते जाओ, लेकिन आपको अलग अलग टेक्नोलॉजी की ज़रूरत होती है, भूमि की फर्टिलिटी को बढ़ाने के लिए आपको अलग अलग फर्टिलाइज़र्स की ज़रूरत होती है, है ना। तो भूमि पे, ज़मीन पे भी रिफॉर्म करने की ज़रूरत होती है, ज़मीन पे भी आपको इन्वेस्ट करने की ज़रूरत होती है, तभी तो ज़मीन आपको अच्छा प्रोडक्शन देगी। लेकिन वॉरेन हेस्टिंग की जो पॉलिसी थे उससे रिवेन्यू बहुत डिक्रीज हो चुका था, किसानों की हालत और ज़मीन की हालत दोनों बहुत तगड़े तरीके से ख़राब थी। इसलिए समय समय पे अलग अलग रेवेन्यू सिस्टम ब्रिटिश इंडिया के द्वारा या ब्रिटेन की गवर्नमेंट के द्वारा इंट्रोड्यूस किए गए थे, जिनमें आप लोगों ने देखा होगा जमींदारी system, Mahalwari system and Ryotwari system. इनके बारे में आप लोगों ने सुना होगा। अगर नहीं सुना है तो मैंने जो मॉडर्न इंडिया की मॉडर्न हिस्ट्री की जो क्लासेस ली हैं आप वहाँ पे जाके पढ़ सकते हैं। बेसिकली मैं आज बात करने वाली हूँ इस जमींदारी सिस्टम के बारे में। मैं बात करने वाली हूँ जमींदारी सिस्टम या फिर परमानेंट सेटलमेंट के बारे में, जिसको लॉर्ड कॉर्नवालिस ने इंट्रोड्यूस किया था 1793 में। ठीक है, अब देखिएगा ज़रा, समझिए, एक ज़मीन है, ज़मींदार जो थे, ज़मींदार का काम था कि उस ज़मीन से वो टैक्स को कलेक्ट करे, ये काम ज़मींदार को था, है ना। इतना काम ज़मींदार वर्ग करता था। और ज़मींदार के पास कुछ जुडिशियल पावर्स भी हुआ करती थी, जो भी छोटे मोटे मुद्दे होते थे उनकी सुनवाई करने का काम भी ज़मींदार करता था। अब ज़मींदार को अगर बोला जाए कि आप जो टैक्स वसूल रहे हो उसका कुछ हिस्सा आप ज़मीन पे इन्वेस्ट करो, आपका जो एक्स्ट्रा अमाउंट है वो ज़मीन पे आप इन्वेस्ट करो, जिससे ज़मीन में आप नई टेक्नोलॉजी का यूज़ करो, आप ज़मीन को फर्टिलाइज़र्स दो, जिससे ज़मीन की यील्ड जो है, उपजाऊ क्षमता जो है वो इंक्रीज़ हो। लेकिन एक चीज़ बताइए, कोई दूसरे की ज़मीन पे इन्वेस्ट करता है? अगर मैं किसी रेंटेड हाउस में रहती हूँ और उसमें मुझे बोला जाए कि इसमें पुट्टी करा लो, इसमें वाइट वॉश करा लो, इसका रेनोवेशन करा लो, तो मैं नहीं कराऊंगी, मैं अपने घर में ये सारा काम कराऊंगी। किसी दूसरे की प्रॉपर्टी में हम इन्वेस्ट करने से पहले 4 बार सोचते हैं और जनरली हम इन्वेस्ट नहीं करते। तो वही हालत ज़मींदार की थी कि ज़मींदार ने टैक्स तो ले लिया, अगर आप उनसे कहो कि आप जाके किसान की ज़मीन में इन्वेस्ट करो तो वो इन्वेस्ट नहीं करेगा। लेकिन ज़मींदार जो है उनको अगर लैंड की ओनरशिप दे दो, ज़मीन की ओनरशिप अगर दे दो और कहो कि ये ज़मीन जो है वो आपकी है आपको यहाँ से टैक्स को वसूलना है और जो टैक्स का सरप्लस होता है, जो एक्स्ट्रा अमाउंट होता है, वह वापस से आपको ज़मीन में इन्वेस्ट करना है, तो ज़मींदार तैयार हो जाएगा। ज़मींदार क्या हो जाएगा? तैयार हो जाएगा। तो बिल्कुल वही किया गया, लैंड की ओनरशिप जो है वो ज़मींदारों को दे दी गई और ज़मीन पे टैक्स वसूलने का अधिकार जो है वो ज़मींदार के पास था। जो एक्स्ट्रा मनी होता था, जो सरप्लस अमाउंट होता था, ज़मींदारों को बोला गया कि आप वापस से ज़मीन में इन्वेस्ट करो, जिससे प्रोडक्शन और बढ़ेगा, तो रेवेन्यू और ज़्यादा इंक्रीज होगा। लेकिन यहाँ पर एक और चीज़ यहाँ पे लॉर्ड कॉर्नवालिस ने की, रेवेन्यू जो था वो फिक्स्ड कर दिया। रेवेन्यू क्या है? जमींदार जो है वो fixed revenue Britain East India Company को सबमिट करेगा और कहा कि जो टोटल टैक्स आप वसूलते हो ना, उसका 11% आप अपने पास रखो और 89% जो रेवेन्यू है वो ब्रिटेन ईस्ट इंडिया कंपनी को सबमिट करो। तो फिक्स्ड रेवेन्यू यहाँ पे कर दिया, इसलिए इसको परमानेंट, क्योंकि रेवेन्यू यहाँ पे फिक्स्ड कर दिया, परमानेंट कर दिया, इसलिए इसको परमानेंट सेटलमेंट कहा जाता है। बात समझ में आ रही है इतनी चीज़ें? तो परमानेंट सेटलमेंट में आपको जो चीज़ें याद रखनी है वो चीज़ें ये हैं कि परमानेंट सेटलमेंट को लॉर्ड कॉर्नवालिस ने 1793 में इंट्रोड्यूस किया था। पहले इसने बिहार, बंगाल और उड़ीसा के रीजन में इसको इम्प्लीमेंट किया। उसके बाद southern district of Madras presidency और वाराणसी में भी परमानेंट सेटलमेंट को इंट्रोड्यूस करने का काम किया था। क्या परमानेंट सेटलमेंट सक्सेसफुल रहा? तो आंसर हो जाएगा नो, बुरी तरीके से फेल रहा था परमानेंट सेटलमेंट। रीजन क्या थे अभी हम समझते हैं। परमानेंट सेटलमेंट के अंतर्गत जमींदार को जो है वो लैंड का ओनर बना दिया गया था और जो किसान थे वो टेनेंट थे। किसान क्या थे? टेनेंट थे। जमींदार डिसाइड करता था कि किस जमीन पे किसान कितने समय पर खेती करेगा। जमींदार का काम जो था वो टैक्स को कलेक्ट करने का था, साथ ही साथ जो सरप्लस अमाउंट है वो जमींदार इन्वेस्ट करेगा जमीन पे, जिससे यील्ड या प्रोडक्शन और भी ज़्यादा इंप्रूव हो। जमींदार को एक fixed amount of tax Britain East India Company को देना पड़ता था। यहाँ पर जो परमानेंट सेटलमेंट किया गया था, 11% जो रेवेन्यू था वो जमींदार रखा करते थे, वहीं 89% जो रेवेन्यू था वो ब्रिटेन ईस्ट इंडिया कंपनी को देना होता था। एक डेट फिक्स कर दी थी कि इस डेट को सनसेट होने से पहले, सूर्य अस्त होने से पहले आप टैक्स को जमा करेंगे। कहाँ पर? ब्रिटेन ईस्ट इंडिया कंपनी के पास में। अगर सूर्य अस्त होने से पहले, सनसेट होने से पहले आपने रेवेन्यू या टैक्स को सबमिट नहीं किया तो हम आपकी जमींदारी, आपकी जो ज़मीन है वो छीन लेंगे और किसी और व्यक्ति को, किसी और जमींदार या किसी और किसान को दे देंगे। तो ये एक खतरा जो है वो ज़मींदारों पे मंडराता रहता था कि अगर उन्होंने समय पे टैक्स नहीं सबमिट किया तो उनकी ज़मींदारी चली जाएगी। इसको सनसेट लॉ के नाम से जानते हैं, इसको हम सनसेट लॉ के नाम से भी जानते हैं। क्लियर? एक और चीज़ यहाँ पे बोली गई कि जैसे कि राजा का बेटा राजा होता है ना, वैसे ही यहाँ पे एक जो ओनरशिप थी ना वो ज़मींदार से ज़मींदार के बेटे में, फिर ज़मींदार के बेटे से ज़मींदार के बेटे में, ऐसे हेरिडिटी के रूप में जो है वो ओनरशिप जो है वो ट्रांसफ़र होती जाएगी। ये भी प्रोविज़न जो है वो परमानेंट सेटलमेंट में जोड़े गए थे।
बात समझ में आ गई? तो परमानेंट सेटलमेंट Lord Cornwallis ने इंट्रोड्यूस किया बंगाल, बनारस, बिहार और उड़ीसा जैसी जगहों पे। जो ज़मींदार थे उनको टैक्स कलेक्ट करने का अधिकार था, साथ ही साथ उन्हें लैंड का ओनर बना दिया गया और ये ओनरशिप जो थी वो पर्सन टू पर्सन मतलब हेरिडिटी के हिसाब से ट्रांसफ़र होने लगी थी। ठीक है, एक परमानेंट अमाउंट जो था वो ज़मींदार को ज़मीन पे इन्वेस्ट करना था जिससे प्रोडक्शन को और भी ज़्यादा बढ़ाया जा सके। ये बातें यहाँ पे कर दी गई है ना। ये सारी बातों को मैंने यहाँ पे आपके साथ डिस्कस कर लिया है। लेकिन प्रॉब्लम क्या हुई? ऑन पेपर तो सब कुछ सही था, ऑन पेपर तो सब कुछ सही था कि हाँ आप टैक्स को वसूल कीजिए, कुछ हिस्सा आप अपने पास रखिए, 89% आप ईस्ट इंडिया कंपनी को दीजिए और कुछ हिस्सा जो है वो आप वापस से ज़मीन में इन्वेस्ट कीजिए। लेकिन ज़मींदारों ने ऐसा नहीं किया। ज़मींदारों ने क्या किया, एक तो मनमानी तरीके से वो टैक्स वसूलने का काम करते थे क्योंकि रेवेन्यू तो फिक्स था कि जैसे कि 100 रुपये हमने फिक्स कर दिए और 100 रुपये आपको ईस्ट इंडिया कंपनी को देने हैं और बचा हुआ पैसा तो किसके पास होगा, बचा हुआ पैसा तो ज़मींदार के पास होगा। तो ज़मींदार जो है वो बहुत ज़्यादा रिच होने लगे और मनमाने तरीके से किसानों से टैक्स वसूलते थे, लेकिन बदले में जो सरप्लस अमाउंट था वो ज़मीन पे इन्वेस्ट नहीं करते थे। ज़मीन पे कोई भी इन्वेस्टमेंट इन्होंने नहीं किया, जिससे ज़मीन की हालत जो है, लैंड की हालत और भी ज़्यादा बद से बदतर होती गई और भी ज़्यादा ख़राब होती गई और प्रोडक्शन और ज़्यादा डिक्रीज़ होता गया। तो प्रोडक्शन तो डिक्रीज़ हो रहा है लेकिन किसानों से आप टैक्स ले रहे हो तो किसानों की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई, ज़मीन की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। लेकिन फ़ायदा किसको हो रहा था? ज़मींदार को। और ज़मींदार भी बड़े चालाक टाइप के थे। ज़मींदारों ने क्या कहा, वो शहरों में जाके शिफ्ट हो गए, बड़े बड़े आलीशान घर उन्होंने बना लिए और वहाँ पर रहने लगे और एक व्यक्ति को अपॉइंट कर दिया कि तुम भाई वहाँ से टैक्स वसूल लेना और हमको दे देना, राइट। तो इस तरीके से कार्यक्रम होने लगा। तो ये जो परमानेंट सेटलमेंट था ये बुरी तरीके से फेल हो गया, ठीक है ना, क्योंकि सरप्लस अमाउंट को लैंड में इन्वेस्ट नहीं किया गया था, ठीक है ना। यहाँ पर इसके अलावा एब्सेंटी ऑफ लैंडलॉर्ड, तो लैंडलॉर्ड तो एब्सेंट थे क्योंकि जमींदार शहरों में जाके बस गए और एक व्यक्ति को अपॉइंट कर दिया कि आप जाके टैक्स वसूलो, इसलिए परमानेंट सेटलमेंट बुरी तरीके से खराब हो गया। क्लियर? तो यही चीज़ें मैंने यहाँ पर मेंशन की हैं, आप इनको आराम से बैठ के पढ़ सकते हैं। तो Lord Cornwallis ने परमानेंट सेटलमेंट को इंट्रोड्यूस किया। अब Lord Cornwallis ने कई सारे रिफॉर्म ईस्ट इंडिया कंपनी में भी लेकर आया। वॉरेन हेस्टिंग एक बहुत बड़ी समस्या से जूझ रहा था, वो थी करप्शन। तो इस करप्शन को कम करने के लिए कुछ रिफॉर्म ईस्ट इंडिया कंपनी में Lord Cornwallis ने किए, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस को बनाया। तो सबसे पहले इन्होंने कहा कि केवल जो क्वालिफाइड पर्सन है वो भी ब्रिटेन ईस्ट इंडिया कंपनी की सर्विसेज में आ सकते हैं और जो हायर पोजीशन में रहेंगे, हायर पोजीशन में ब्रिटेन के लोग रहेंगे, गोरे व्यक्ति रहेंगे, और जो लोअर पोजीशन है, जो प्यून की पोजीशन है, उसमें इंडियन रहेंगे। इंडियन को ऊंचे पदों पे जगह नहीं दी जाएगी।
ठीक है, तो बिल्कुल इसका ऐसा सोचना था, जो लॉर्ड कॉर्नवालिस था उनका ऐसा सोचना था कि दुनिया का उद्धार केवल गोरे लोग ही कर सकते हैं, जो ब्राउन और ब्लैक लोग हैं वो दुनिया का उद्धार नहीं कर सकते, वो कोई पॉलिसी नहीं बना सकते, ऐसा लॉर्ड कॉर्नवालिस का सोचना था। इसलिए लॉर्ड कॉर्नवालिस ने कहा केवल क्वालिफाइड व्यक्ति ही सर्विसेज दे सकते हैं ब्रिटेन ईस्ट इंडिया कंपनी में, और ऊंचे पोजीशन पे केवल ब्रिटेन के लोग ही रहेंगे और जो लोअर पोजीशन होती है, लोअर जॉब्स होती हैं, उनमें इंडियन लोगों को हायर किया जाएगा। ये बात इन्होंने कही। इसके बाद यहाँ पर लॉर्ड कॉर्नवालिस ने क्या कहा कि जो प्राइवेट ट्रेड, क्योंकि जो ब्रिटेन के अधिकारी थे, ब्रिटेन ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकारी थे, वो प्राइवेट ट्रेड किया करते थे, है ना। तो उन्होंने कहा कि हम आपकी सैलरी को इम्प्रूव कर देते हैं, हम आपको ज़्यादा सैलरी देंगे, लेकिन ये जो प्राइवेट ट्रेड आप कर रहे हैं वो आपको बंद करना पड़ेगा। तो बिल्कुल जो कंपनी के अधिकारी प्राइवेट ट्रेड कर रहे थे वो इन्होंने बंद करने की बात की, ठीक है ना। No recommendation from the England would be given weightage for the appointment in the company services. तो इन्होंने कहा क्वालिफिकेशन के आधार पे, आपकी जो योग्यता है, आपकी जो कैपेबिलिटी है, उसके आधार पे हम आपको डेजिग्नेशन देंगे, हम आपको पोस्ट देंगे। कोई भी रिकमेंडेशन नहीं चलेगा कि आपने ब्रिटेन का कोई व्यक्ति है, बड़ा व्यक्ति है, और उसके नाम से आप लेटर लेकर आ गए कि हमें नौकरी लगा दो। तो यहाँ पे बिल्कुल रिकमेंडेशन को बंद करने का काम लॉर्ड कॉर्नवालिस ने करा। इसके अलावा जो गिफ्ट लेने की प्रथा थी ना, ये गिफ्ट ले लो, वो गिफ्ट ले लो, हमारा काम करा दो, जो आप कह सकते हो कि एक तरीके से आज भी हमारे देश में ये प्रथा चली आ रही है। तो जो गिफ्ट लेने का सिस्टम था ना, वो बिल्कुल पूरी तरीके से बंद करने का काम लॉर्ड कॉर्नवालिस ने करा, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने क्या कहा, इन्होंने जो कलेक्टर था, जो रेवेन्यू कलेक्ट करने का काम करता था, उससे जुडिशियल पावर को ले लिया। उससे कहा कि आपका काम केवल रेवेन्यू को कलेक्ट करना है, मतलब जमींदारों के पास जैसा कि मैंने बताया जुडिशियल पावर्स थी, उन जुडिशियल पावर को ले लिया। आपको कहा कि आपको केवल कलेक्ट करना है टैक्सेस, आप केवल टैक्स को कलेक्ट कीजिए, जुडिशियल पावर हम आपसे वापस लेते हैं और इसके लिए हम अलग से जुडिशरी बनाएंगे। तो इन्होंने काफ़ी कुछ जुडिशियल रिफॉर्म भी किए हैं। ये बात समझ में आई। तो ईस्ट इंडिया कंपनी में क्या रिफॉर्म किए वो हमने आपको बता दिए। अब जुडिशियल रिफॉर्म इन्होंने क्या किए, तो सबसे बड़ा क्वेश्चन यहाँ पे जो आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने 4 सर्किट COURT बनाए थे। तो क्वेश्चन बनता है कि सर्किट COURT का फॉर्मेशन किसने किया? तो 4 सर्किट COURT जो है वो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने बनाए थे। वो 4 सर्किट COURT कहाँ कहाँ पे बनाए गए वो मैं आपको बता देती हूँ। मुर्शिदाबाद, ढाका, कैलकाटा और पटना में 4 सर्किट COURT का फॉर्मेशन किया था। ये चारों जो सर्किट COURT थे वो अपील COURT थे, मतलब कोई भी व्यक्ति यहाँ पे अपील कर सकता था। पहले किसी व्यक्ति को अपील करना है तो उसको सुप्रीम COURT के दरवाजे खटखटाने होते थे, लेकिन अब चारों सर्किट COURT है वहाँ पर अपील की जा सकती थी। और इन चारों सर्किट COURT में भी जो हायर था, सबसे हायर था, सबसे ऊंचा दर्जा रखता था, वो कैलकाटा का सर्किट COURT था। बात क्लियर है? तो 4 सर्किट COURT बनाने का काम लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था।
ठीक है, अब लॉर्ड कॉर्नवालिस ने बेसिकली दो प्रकार के केसेस आते हैं। एक सिविल मामले होते हैं जो ज़मीन से रिलेटेड मामले हैं, कोई रेवेन्यू से रिलेटेड मामले हैं, वो सिविल COURT में लड़े होते थे। और जो क्रिमिनल ऑफेंसेस हैं, किसी ने खून कर दिया है किसी व्यक्ति का, जो क्रिमिनल लॉ है, क्रिमिनल कानून है या क्रिमिनल जो भी आपको वर्डिक्ट देना है, उसके लिए उसने अलग से जुडिशरी स्थापना की थी। ठीक है, तो अगर मैं आपको बताऊं जो दीवानी मामले हैं या जो सिविल मामले हैं, इनकी सबसे ऊंची अदालत जो थी उसको हम दीवानी अदालत या सदर दीवानी अदालत के नाम से जानते थे। जैसे कि आज हमारे देश में सबसे नीचे डिस्ट्रिक्ट COURT है, डिस्ट्रिक्ट COURT के ऊपर आप हाई COURT देखते हैं और हाई COURT के ऊपर आप सुप्रीम COURT देखते हैं। ऐसा हमारे देश में आज के समय में चलता है। वैसे ही उसने जो सिविल कोर्ट्स थे या सिविल मामलों के लिए जो कोर्ट्स बनाए थे उसमें सबसे ऊंचा था दीवानी अदालत, जिसको सदर दीवानी अदालत के नाम से जाना जाता था। ठीक है, सदर दीवानी अदालत कहाँ थी? कैलकाटा में थी, और जहाँ पे हाईएस्ट अदालत थी जहाँ पे अपील की जा सकती थी। ठीक है, यहाँ पे सदर दीवानी अदालत थी, उसमें अपॉइंटमेंट किया गया था जज का। जज के अलावा एक काजी, मुंसिफ और दो पंडित को भी बिठाला गया था, क्योंकि कई सारे ऐसे मामले होते हैं ना जो धर्म जाति से जुड़े हुए होते हैं, तो उन मामलों के लिए यहाँ पे पंडित और काजी वगैरह को भी अपॉइंट किया जाता था। तो सबसे ऊंचा क्या था? सदर दीवानी अदालत था। सबसे निचला जो अदालत था, लोवेस्ट COURT जो था, वो था अमीन COURT या मुंसिफ COURT. अमीन COURT या मुंसिफ COURT सबसे नीचे की अदालत थी, जहां पर लेस देन 50 रुपीस के जो केसेस थे वो वहां पे सुने जाते थे और उनकी सुनवाई होती थी। तो सबसे छोटी क्या थी? मुंसिफ COURT थी, जहां पे 50 रुपए तक के केसेस को सुना जाता था। ठीक है, इसके ऊपर आपकी सेशन COURT आती थी, सेशन COURT के बाद आपकी प्रोविजनल COURT आती थी और प्रोविजनल कोर्ट्स जो थी उसके बाद आपकी सदर दीवानी अदालत आती थी। लेकिन अगर इसके बाद भी कोई व्यक्ति संतुष्ट नहीं है, वर्डिक्ट से, डिसीजन से संतुष्ट नहीं है और आपका जो मामला है वो आपका 5000 रुपये से ज़्यादा है, तो ये मामला आप इंग्लैंड ले जा सकते हैं, king in council. King in council में यह पूरा मामला जाया जा सकता है। मतलब सदर दीवानी अदालत सबसे बड़ी है, अगर उसकी वर्डिक्ट से भी आप खुश नहीं है तो बड़े बड़े व्यापारी जिनके बड़े बड़े मामले हुआ करते थे, 5000 रुपये से ज़्यादा का जो मामला है वो किंग इन काउंसिल में इसकी अपील की जा सकती है। तो इस तरीके से सिविल मामलों के लिए यहाँ पर जुडिशरी बनाई थी लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। एक बार देख लेते हैं, सबसे नीचे देखेंगे आप मुंसिफ COURT था, जो यहाँ पे 50 रुपये से कम के जो केसेस थे वो यहाँ पे सुने जाते थे। ठीक है, इसके बाद आप देखेंगे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स थे। डिस्ट्रिक्ट COURT में जो इंग्लिश जज होते थे, ब्रिटेन के जज होते थे। ठीक है, यूरोपियन यहाँ पे देखेंगे जज is essentially a Englishman who deliver justice to Indian. Indian को जस्टिस डिलीवर करने का काम करते थे, लेकिन यूरोपियन के लिए यहाँ पे जजमेंट नहीं होता था। फिर डिस्ट्रिक्ट COURT के बाद आपने देखा प्रोविजनल कोर्ट्स था, चार यहाँ पे प्रोविजनल COURT थे, ढाका, कैलकाटा, मुर्शिदाबाद और पटना, और इसमें भी सबसे बड़ा जो था वो कैलकाटा COURT था।
और सबसे ऊपर था सदर दीवानी। सदर दीवानी हाईएस्ट COURT था अपील करने के लिए, जिसमें एक हेड काजी होता था, दो मुंसिफ होते थे और दो पंडित यहाँ पे हायर किए जाते थे। और उसके ऊपर का भी जो केस है, अगर 5000 रुपये से ऊपर का आपका मामला है तो आप किंग इन काउंसिल में जा सकते थे, लंदन आप जा सकते थे। तो इस तरीके से ये सिविल COURT के लिए हायरार्की तैयार की थी Lord Cornwallis ने। अब बात करते हैं क्रिमिनल COURT के बारे में। तो क्रिमिनल COURT की सबसे बड़ी जो अदालत थी जहाँ पे अपील होती थी वो थी सदर निजामत अदालत, सदर निजामत अदालत, ठीक है। और कैलकाटा में ये बैठती थी, कैलकाटा में इसका ऑफिस था। ये हाईएस्ट COURT थी जहाँ पे क्रिमिनल अपील की जा सकती थी और ये गवर्नर जनरल की जो काउंसिल थी उसके सुपरविजन में काम करती थी, ठीक है। सबसे नीचे की जो थी उसको तालुका या तहसील कहा जाता था, जिसको दरोगा ए अदालत या दरोगा नाम दिया जाता था। आज भी आप लोगों ने देखा होगा कहीं कहीं आपका जो नॉर्थ इंडिया का रीजन है वहाँ पे दरोगा वर्ड यूज होता है, है ना। वो दरोगा शब्द यहीं से आया है। दरोगा के ऊपर डिस्ट्रिक्ट क्रिमिनल कोर्ट्स हुआ करते थे। डिस्ट्रिक्ट क्रिमिनल COURT के ऊपर आपको यहाँ पे 4 सर्किट COURT देखने को मिलेंगे, मुर्शिदाबाद, ढाका, कैलकाटा और पटना। और सबसे बड़ा जिसमें आपका कैलकाटा COURT देखने को मिलेगा। क्लियर है? तो आप देख सकते हैं क्रिमिनल COURT के लिए सबसे नीचे था तहसील COURT या तहसील लेबर या तालुका जिसे बोलते थे, ठीक है ना। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट क्रिमिनल कोर्ट्स थे, डिस्ट्रिक्ट के बाद प्रोविजनल थे और फिर सदर निजामत थी। क्लियर हो गई थी चीज़ें। तो इस तरीके से ये काम करते थे। अच्छा, यहाँ पे Lord Cornwallis ने एक और काम किया, ये रूसों से बड़े इंस्पायर थे और इन्होंने पावर के डिस्ट्रीब्यूशन पे जोर दिया। इन्होंने कहा कि जो हमारा रेवेन्यू सिस्टम है और जुडिशरी सिस्टम है उनको सेपरेट होना चाहिए। तो इन्होंने जुडिशरी सिस्टम और रेवेन्यू सिस्टम को अलग अलग करने का काम किया था। किसने? Lord Cornwallis ने, ठीक है। आपने देखा कि धीरे धीरे सारी चीज़ें कैलकाटा शिफ्ट हो रही हैं और आपने देखा था कि वॉरेन हेस्टिंग के समय भी जो ट्रेजरी थी हमारी, जो ट्रेजरी थी वो भी आपकी मुर्शिदाबाद से कहाँ पे शिफ्ट हो गई थी, वो भी कैलकाटा शिफ्ट हो गई थी। आइए कुछ और रिफॉर्म जो किए हैं वो हम देखेंगे। तो इसने क्या किया था, जो COURT फीस लगती थी ना, Lord Cornwallis ने उसको ख़त्म कर दिया, जिससे साधारण जनता भी COURT में अपील कर सके, है ना, गरीब जनता भी COURT में अपील कर सके। जो COURT फीस थी वो उसने ख़त्म कर दी थी। लॉयर की जो प्रिस्क्राइब थी, मतलब लॉयर को जो फीस दी जाती थी वो प्रिस्क्राइब कर दी, एक फिक्स्ड अमाउंट ऑफ फीस कर दी, जिससे मनमानी तरीके से लॉयर फीस ना वसूल सके, ये कर दिया इसने, ठीक है ना। इसके अलावा यहाँ पे ऑर्डिनरी पीपल भी जो थे, अगर कोई गवर्नमेंट सर्वेंट सही तरीके से काम नहीं कर रहा है, करप्शन में इन्वॉल्व है, जनता की नहीं सुन रहा है, तो ऑर्डिनरी लोग भी जो हैं वो यहाँ पर सर्वेंट्स के खिलाफ, गवर्नमेंट सर्वेंट के खिलाफ अपील कर सकते थे। इसके अलावा उस समय काफ़ी अजीब अजीब से पनिशमेंट दी जाती थी कि इस व्यक्ति का पैर काट दो, इस व्यक्ति का हाथ काट दो। तो ये जो अजीब सी पनिशमेंट होती थी ना, ये सारी पनिशमेंट को ख़त्म करने का काम भी Lord Cornwallis ने किया था। Lord Cornwallis ने क्या किया, इसने प्रॉपर तरीके से सिविल सर्विसेज को इंडिया में ऑर्गेनाइज किया और इंट्रोड्यूस किया, इसलिए father of Indian civil service हम Lord Cornwallis को भी कहते हैं ब्रिटिश एरा में, ठीक है। तो इसने ऑर्गेनाइज वे में सिविल सर्विसेज को इंट्रोड्यूस करने का काम किया, लेकिन हायर पोजीशन पे इंडियन जो ऑफिसर्स थे उनको डिसमिस कर दिया। केवल ऊंचे ओहदों पे, ऊंची पोजीशन पे ब्रिटेन के व्यक्ति ही रह सकते थे, इंडियंस नहीं। इन्होंने पावर का डिस्ट्रीब्यूशन किया, सेपरेशन ऑफ पावर की between commercial, judicial and revenue officers, ठीक है। अच्छा, पहले क्या होता था, जो यूरोपियंस थे ना, यूरोपियन भारत की जुडिक्शन से बाहर थे। अगर किसी यूरोपियन व्यक्ति पे कोई केस चलना है तो वो ब्रिटेन में चलता था, भारत में नहीं। तो उन्होंने कहा नहीं, अगर ब्रिटेन का व्यक्ति भारत में रह रहा है तो भारत के COURT में ही उसके केसेस को भी लड़ा जाएगा। तो यूरोपियन सब्जेक्ट्स को भी अंडर the jurisdiction लेकर आया गया। ये बात इन्होंने बहुत अच्छी की। इसके अलावा वॉरेन हेस्टिंग ने एक काम शुरू किया था। वॉरेन हेस्टिंग ने हिंदू और मुस्लिम जो लॉ है उनको कोडिफाई करने का काम शुरू किया था, लेकिन वो पूरा नहीं करवा पाया था। पूरा काम किसने करवाया? तो ये काम करवाया था वॉरेन हेस्टिंग ने। तो इन्होंने हिंदू और मुस्लिम जो लॉ है उनको कोडिफाई करने का काम किया। वॉरेन हेस्टिंग ने कैलकाटा में मदरसा की शुरुआत की थी। वहीं यहाँ पे Lord Cornwallis ने 1791 में एक संस्कृत कॉलेज की स्थापना की थी, अंडर the, कहाँ पे की थी? बनारस में की थी, under the Jonathan Duncan. Jonathan Duncan के द्वारा यहाँ पे संस्कृत कॉलेज की स्थापना 1791 में की थी। और उन्होंने कहा था कि अब हम भारत में रहना है तो भारत के लॉ को समझना पड़ेगा, भारतीय लोगों की, इंडियन की जो फिलॉसफी है उसको भी हमें समझना होगा और उसके लिए हमें इस तरीके के कॉलेजेस की ज़रूरत है। तो ये कुछ और रिफॉर्म जो है वो किसने किए थे? Lord Cornwallis ने किए थे। अब Lord Cornwallis ने कुछ पुलिस रिफॉर्म भी किए हैं, ठीक है। आइए हम उस पुलिस रिफॉर्म को देखते हैं। तो यहाँ पर जमींदार जो थे, पहले जमींदार जो थे वो यहाँ पर पुलिस के अंडर में आते थे, मतलब जमींदार जो एक तरीके से कंट्रोल करते थे पुलिस में, और जुडिशरी को भी एक तरीके से रेगुलेट करने का काम जमींदार करते थे। लेकिन जमींदारों की जो पावर है वो हमने वापस ले ली और उनको कहा केवल आपको टैक्स वसूलना है, ठीक है, केवल आपको क्या करना है यहाँ पे टैक्स वसूलना है, ये बात यहाँ पे कही गई। फिर हमने क्या किया, यहाँ पे थानाज बनाए, हर एक छोटी छोटी जगहों पे क्या बनाए, थाना बनाए, जिनका काम था पीस एंड ऑर्डर को मेंटेन करना। और जो थाना या जो सर्कल था ना, इन थाना और सर्कल के ऊपर जो थे वो एसपी हुआ करते थे। इन थाना या सर्कल के ऊपर क्या हुआ होते थे, एसपी, जो आपके सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस होते हैं ना, तो सबसे नीचे आपके थानाज हो गए और 10-12 थाना के ऊपर जो है एक एसपी होता था। एसपी इनको मेंटेन करने का काम, पीस एंड ऑर्डर को मेंटेन करने का काम करता था। ये बात इन्होंने की, ठीक है। जो पुलिस थी उसको यूरोपनाइज्ड किया, मतलब यूरोपियन कल्चर के हिसाब से उसको डेवलप करने का काम किया। साथ ही साथ they were now paid salary and given unlimited power to arrest the suspected person. Salary को इम्प्रूव करने का काम किया और अगर किसी व्यक्ति पे संदेह है तो आप उसको अरेस्ट कर सकते हैं, ठीक है।
इसके अलावा 1789 में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने क्या कहा, अगर कोई भी व्यक्ति स्लेवरी में इन्वॉल्व है, दास प्रथा में इन्वॉल्व है, तो उसके लिए यहाँ पर कानून व्यवस्था बहुत स्ट्रिक्ट की जाएगी, उसको यहाँ पर बहुत ज़्यादा पनिशमेंट की बात यहाँ पर लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय की गई थी। ठीक है, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने 1791 में क्या किया था, जो रेगुलर पुलिस फोर्स थी ना उसको मॉडर्नाइज करने का काम किया था, थाना को मॉडर्नाइज करने का काम किया था। थाना जो थे उनको देखने का काम दरोगा करता था और दरोगा के ऊपर कौन होते थे, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस होते थे। ठीक है ना, और ज़मींदार को पुलिस की ड्यूटी से रिलीव कर दिया था। ज़मींदार का काम केवल और केवल टैक्स वसूलना था। इतनी चीज़ें क्लियर हुई। जैसे कि हमने देखा कि father of Indian civil service कहीं ना कहीं हमने किसको माना है, लॉर्ड कॉर्नवालिस को माना है। तो मेरा आपसे पहला क्वेश्चन आज का ये है कि पहले IAS officer जिन्होंने इंडियन सिविल सर्विस को ज्वाइन किया था वो कौन थे? तो इन पर्सन का आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में देंगे। इमेज आपको दिखाई दे रही है, बस आपको इन पर्सन का नाम हमें कमेंट में बताना है। ठीक है, चलो अगली बात करते हैं। थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर 1790-92 में जो है वो लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय लड़ा गया था। अब इसके बैकग्राउंड में मैं ज़्यादा चर्चा नहीं करूंगी क्योंकि इसका तो सेपरेट वीडियो आपको हिस्ट्री की प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। बस मैं आपको बता दूं कि जब सेकेंड एंग्लो मैसूर वॉर हुआ था तो उसमें एक मैंगलोर की संधि हुई थी 1784 में, मैंगलोर की संधि हुई थी और टीपू सुल्तान ने उस मैंगलोर की संधि को ब्रीच कर दिया था, तोड़ दिया था। मैंगलोर की संधि के अकॉर्डिंगली जो ब्रिटेन के पर्सन्स या आर्मी पर्सनल्स हो गए या ब्रिटेन की जो सैनिक हो गए वो टीपू सुल्तान के पास थे, तो टीपू सुल्तान को उन्हें रिहा करना था, लेकिन मैंगलोर की संधि के अकॉर्डिंग टीपू सुल्तान ने उनको रिहा नहीं किया था। इसके अलावा टीपू सुल्तान ने ये जो त्रावणकोर था ना, त्रावणकोर जो था वो टेरिटरी किसका था, ब्रिटेन का था, और उस पर इसने हमला कर दिया। तो ब्रिटेन ने समझा कि ये हम पर ही हमला है, तो ब्रिटेन की आर्मी ने भी क्या किया, टीपू सुल्तान पे हमला कर दिया, जिसके बाद तीसरा एंग्लो मैसूर वॉर होता है। और तीसरा एंग्लो मैसूर वॉर जो है वो लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय होता है। और यहाँ पर श्रीरंगपट्टनम की ट्रिटी या श्रीरंगपट्टनम की संधि जो है वो टीपू सुल्तान और लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय होती है। क्लियर हो गई इतनी चीज़ें। तो श्रीरंगपट्टनम की संधि यहाँ पे 1792 में साइन की गई थी, जिसमें यहाँ पे आधे से ज़्यादा टेरिटरी टीपू सुल्तान की ले ली गई थी और निज़ाम, ब्रिटिश अधिकारी और मराठास के बीच में बांट दी गई थी। टीपू सुल्तान को तीन यहाँ पे करोड़ रुपए कंपनसेशन करने की बात की गई थी। टीपू सुल्तान के जो बेटे थे उनको होस्टेज बना के रखा गया था। ये बात आप लोगों ने समझी होगी और पढ़ी होगी, नहीं पढ़ी है तो आप प्लेलिस्ट में जाके वीडियो को देखिएगा। तो ये सारी एक्टिविटी या सारे इवेंट लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय हुए थे। तो I think मैंने यहाँ पे सारी बातें यहाँ पे जो भी इम्पोर्टेंट थी लॉर्ड कॉर्नवालिस के रिगार्डिंग वो मैंने आपको बता दी है।
I think आपने नोट्स बना लिए होंगे, नहीं तो PDF तो वेबसाइट पे मिल ही जाएगी। अब कुछ क्वेश्चन देखते हैं। Who was the first governor general of Bengal? Bengal का पहला गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग था, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था। अच्छा, यहाँ पे लॉर्ड कॉर्नवालिस, वॉरेन हेस्टिंग के बाद लॉर्ड कॉर्नवालिस गवर्नर जनरल बने और लॉर्ड कॉर्नवालिस के बाद जॉन शोर जो है वो गवर्नर जनरल बने थे। ठीक है। Next, in which year the office of governor general was created? कब office of governor general create किया गया था? तो मैंने आपको एक रेगुलेटिंग एक्ट के बारे में बताया था, मैंने आपको एक रेगुलेटिंग एक्ट के बारे में बताया था, वहां से office of governor general create हुआ था। Option A is the right answer. Next, father of civil services in India किसे कहा जाता है? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को कहा जाता है। Okay, option C is the right answer. अब यहाँ पर मैच करना है तो देखिएगा वॉरेन हेस्टिंग, तो वॉरेन हेस्टिंग ने क्या किया था? तो जो रॉबर्ट क्लाइव ने डुअल सिस्टम की शुरुआत की थी, वॉरेन हेस्टिंग ने उस डुअल सिस्टम को खत्म किया था। तो इसका सही क्या हो जाएगा? पहले का सही हो जाएगा चौथा। लॉर्ड कॉर्नवालिस, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने परमानेंट सेटलमेंट की शुरुआत की थी, तो बी का हो जाएगा तीसरा। तो कहीं मैच हो रहा है 4 3 2 1, देखिए 4 3 मैच हो गया ना, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे की सारी बातों को भी आप पढ़ सकते हैं। सर जॉन सोर जो हैं उन्होंने policy of non interference introduce की थी कि कोई भी युद्ध हो जाए, चाहे मराठाओं का लड़ाई चल रहा हो, निज़ाम का लड़ाई चल रहा हो, हमें उसमें इन्वॉल्व नहीं होना। जब निज़ाम और मराठा की लड़ाई चल रही थी जॉन सोर के समय, तो वो न्यूट्रल थे, उन्होंने किसी का साथ नहीं दिया था। लॉर्ड वेलिजेली ने सब्सिडरी अलायंसेस की शुरुआत की थी। जब लॉर्ड वेलिजेली के बारे में हम बात करेंगे तो इस सब्सिडरी अलायंस को, इस सहायक संधि को हम डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। अब चार्ल्स जो कॉर्नवालिस थे वो उनकी डेथ कहाँ हुई थी? तो भारत के गाजीपुर में हुई थी। Option C is the right answer. When did Charles Cornwallis return a governor general of India for the second time? तो सेकेंड टाइम 1805 में ये भारत के वापस से गवर्नर जनरल बन जाते हैं। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे लॉर्ड कॉर्नवालिस ने बंगाल में कौन से सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया था? Permanent settlement. Option A is the right answer. Lord Cornwallis के समय कौन सा एंग्लो मैसूर वॉर लड़ा गया? तो थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर और श्रीरंगपट्टनम की संधि यहाँ पे हुई थी। Option C is the right answer. This is question of the day. पहली बार गवर्नर जनरल लॉर्ड कॉर्नवालिस कब बने? चार ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, सही आंसर आप हमें कमेंट में देंगे। तो आज मैंने आपसे दो क्वेश्चन पूछे हैं, उन दोनों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। सही आंसर भी मैं आपको वही दूंगी और बताइएगा कैसा लगा आपको आज का सेशन। अगर सेशन पसंद आता है तो अपने फ्रेंड्स के साथ लाइक करें और शेयर भी करें। ठीक है, ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में ऐसे ही कोई नए गवर्नर जनरल के साथ। तब तक अपना ध्यान रखेंगे। Take care and bye bye.